नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं प्रेमा क्रियेटिव गार्डेन हमारे गार्डेन में आपका स्वागता है दोस्तों हम जो है अपने गार्डेन से कुछ दिनों के लिए दूर जा रहे हैं तो हमें लगा कि आपको दिखाएं थोड़ा सा हमारे गार्डेन का क्या हाल है वह एस साल तो टमपरेचर बहुत जादे चला ज़्या है जिसकी प्लांट सिर्वाइब कर रहा है जैसे यह जट प्लांट जो है इसमे में से कोई हो इस नहीं हुआ है बाकी प्लांट स्बेंक बुरिषती है देखिये हमारे सफेद गुराल का प्लांट है बहुत बड़ा साइज है विर्ट साइज है बहुत बड़ा साइज है इसका ये जुह झुलस गया है सारे ये दे तो इस्तिति तो इनकी बहुत नाजुख है चोड़ के जाने लायक नहीं है लेकिन मेरी भी कुछ मजबूरी है हमारे बच्चे को इस समय हमारी जरुरत है ना घर में नियुम महमान आने बाला है इसलिए हमको जाना पड़ रहा है तो यह जो है कुछ दिनों के लिए हम इनसे दूर जाएंगे हमारा मन नहीं कर रहा है दूर जाने क्यांकि हमारे घर में कोई इनका केर करने वाला है बच्चे सब बाहर है और जो हमारे हस्बेंड है उनको जो है बहुत जादे इनकी जो है केर की इंट्रेफ्ट भी कम है और बहुत जादे उनको जानकारी भी नहीं है इसे गर्मी है, पानी कितना देना है, किसमें नहीं देना है, तो अगर देंगे भी, तो उल्टा सीधा देंगे, तो समझ लिजे काधे प्लांट हमारे खराब हो चुके हैं, और आधे ही हमें पता है कि हमें आधे ही प्लांट मिलेंगे, हम कुछ लोगों को तो बोले भी हैं, क यहां से जंने के बाद उनने बोला कि यह चाहिए थैरे आपने से देने में मुझे लगता है कुछ लोग ले जाते हैं बड़े सอง यह अपने घर में ले जाके फिरिसी के छेडनाही कर पाते हैं लेकिन हमको कल जाना है तो इसलिए आज इनको बहुत अच्छी तरह से नहलाए हैं जिसे कि यह लोग भी हमें याद करें लेकिन ज्यादा ना याद करें कि यह लोग याद में परिसान हो जाए और कोशिस करेंगे जल से जल दाने की अच्छा से निप्टा दे हमारा का उसके लोक्त बारिवाद हम जल्द से जल आएंगे माश जो से लाँडर हमारे सामारा क्पर्ण तो लो आजाती है और का मस्तम हैसाल में आ 40 दूप आजाती खूंट ऐसे जूप लोगोर पनी को नीचे बार बार उप नीचे उपर नहीं कर सकते ना कुछ प्लांट हम नीचे ले गए हैं आंगर में वह सुरक्षी था है पिर भी जितना बच जाएगा फिर आएंगे फिर नए सिरे से सुरुवात करेंगे क्योंकि हमारा ये फैसल है तो इसको तो हम चोड़ेंगे नहीं जितने भी बचे रहेंगे उससे कटिंग के द्वारा किसी तरह से दोस्तों ये शुबह का नजा रहा है कल रात में जो है लाइट चली जाने के वज़े से हम वीडियो नहीं बना पाए थे तो कि शुबह में उठ गये हैं लाइट बार बार आ जा रही है आज महुत परिसान कर रही है अब देखिए सुबह सुबह हवा चल रही है बहुत अंदर तो नीचे बहुत उमस है लेकिन चट पे जो है हवा चल रही है इन पोधों के साथ रहना बहुत अच्छा लगता है यही सब हम मिस करेंगे तो हम आ गए हैं ये सुबह सुबह का नजारा है देखिए हमारी चत लगती है और हम दुआ करेंगे आप लोग दुआ करेंगे कि हमारे जितने भी प्लांट बचे हैं हमें सुरक्षित मिले आने पर जिससे कि हम अपनी जो है बग्या को की फिर से अच्छी हरी भरी कर सके हलांकि यह वाला पॉर्षन थोड़ा साहारा दिखता है बाक सबके यहां वही हाल है कोई हमारे यहां अकेले नहीं हुआ है कि टंपरेचर रिशाल बहुत जादे हो गया था जिसकी वजह से इतनी दिक्कत आई है जो है आएंगे तो इसको जो है दुबारा से मेहनत करेंगे सब कुछ हो जाएगा अच्छा से और यह देखिए हमारे अडेनियम में जो है थोड़ी बीज लग गई है यह फलिया बनी है अडेनियम में इन में सोच रहे हैं कुछ बांध ही नहीं ते इन जब से पक जाएंग इनकी जो है फटके इनके बी जूड़ जाते हैं तो इनको बांधना बहु ज़रूरी है तो वाकी जो है हम पाउधये देखिए यह अपने बच्ची ख्याल ले जाने के लिए ग्लास में लगाये हैं यह सब पाउधये छोटे-छोटे हैं इन सब को हम ले जाएंगे मंबई क्योंकि हमारा हाँ भी मन तो इन ही में लगा रहेगा अगर देखिए यह शब तो पानी थोड़ा कम भी पायेंगे तो भी सर्वाइब कर जाएंगे इनमें विकत नहीं होती है अगर होती है तेक आट कहीं बचे रहेंगे तो कटिंगे द्वारा सब तयार हो जाएंगे लग हावा चल रही है पत्तियां खुष हैं रात में नहला दिये थे तो सुगर सुगर काफी खुष मिलते हैं लोग साम को होते होते हैं कि हावत खराब हो जाती है तो वही है कि हमारे नह रहने पर रुटी किया हाल होगी देखते हैं वाकी सब ठीक है तो फिर मिलते हैं किसी अगले टॉपिक पर देखिए कब मिलते हैं आप लोगों से कोशिश करेंगे तो से जल्द वीडियो बनाने की मिलने की रुटी को आए